आज हम discuss करने वाले हैं कि बेदानता कंपनी को हमें लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए और इसमें कितना दम है क्योंकि ये सबसे dividend देने वाली कंपनी मानी जाती थी और even तक अभी इसके fundamentally बहुत ही strong कंपनी है तो दोस्तो हम ये जो जानकारी देने वाले हैं इसमें बहुत सारे fundamental और बहुत सारे technical analysis के बाद हम discuss करने वाले हैं तो ये वीडियो काफी आपके लिए शाहिए होगी हो सकती है कि future में आपको इसे purchase करना चाहिए या नहीं purchase करना चाहिए ये सिर्फ आप ये वीडियो देख कर ही पहचान सकते हैं बाकी रही बात कि आगे कैसे आपको लेना है या नहीं लेना है उसमें कैसा analysis पार्ट को देख करके आप अपना decision ले सकते हैं तो हम finally video को start करते हैं और ज्यादा समय नहीं लेते हैं दोस्तों आईए video को हम आगे की और बढ़ाते हैं तो फिराल मैं जो बेदानता कंपनी की बात करने वाला था कि बेदानता कंपनी बिसकली किया है सबसे बड़ी leading company है junk और silver में तो दोस्तों अभी हम बात करते हैं हेलो दोस्तों मैं राउल सिंग एक trending share market की दुनिया में शौगत करता हूँ आपको और आज हम दादा से बात करने वाले हैं कि वेदानता गुरूप of company का जो share है वो कितने standard भाव से गिर रहा है काफी समय से और इसमें fundamentally क्या दम है और कितना PB और PE ratio है और दोनों का heal point क्या है वो उसके बारे में हम technically और fundamentally काफी लब में कतार और सारे चीजों को लेके हम discuss करते हैं कि future में वह आपके लिए कितना फायदे मंद और कितना जबर्जस्त होने वाला है तो हम यह सारी information अभी साथ में बहुत सारी calculation के recording हम discuss कर रहे है क्योंकि यह हो सकता है कि कुछ लोगों का मानना है कि हाँ आभी हमें पर्चेश करना यानि पर्चेश करना है तो हम वापस से स्टार्ट करते ही है वीडियो को समय ना लेते हुए यह सब प्रोड्यूस करती है अब यहां पर हम देखें तो आप देख सकते कि कंपणी जो है वेदा अंता यह लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है जिंक लेड एंड सिल्वर एलिमिनियम आइरन ओर और ऑल और गैस एन फेरो क्रोम का अपने बिजनिस सेगमेंट पर देखाया त तो हमें नोट करके चलनी चाहिए ठीक है चलिए तो कंपणी बेसिकली एलिमिनियम जिंक लेड एंड सोलवर ओल और और अइरन ओर स्टील कॉपर पावर फेरो क्रोम यह सब प्रोड्यूस करती है ठीक अब आने वाले समय में क्या स्कोप है इन सब का यह हमें समझना होगा इन सब की रिक्वार्मेंट पहले भी रही है कल भी रहेगी और आने वाले समय में ग्रोथ इसमें होने ही होने वाली है ठीक है चलिए अब यहाँ पर बात करते हैं इनके कौटर 1FY24 के फाइनेंशियल स्नैपशॉट की तो रेविन्यू 33,000 करोड रुपए के आसपास रहा ह एविटा यहाँ पर 7,000 करोड रुपए के आसपास रहा है एविटा मार्जिन 24% के आसपास रहा है कंपनी प्रॉफिटेबल है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 3,300 करोड रुपए के आसपास रहा है आरोसी यहाँ पर 17% के आसपास देखने को मिल रहा है इंपोर्टन यहां पर 1.88x देखने को मिल रहा है जो की एक concerning figure है इसके बारे में हम आगे detail में बात करेंगे company के पास cash यहां पर surplus मात्रा में देखने को मिल रहा है ठीक है चलिए fundamentals discuss कर लेते हैं detail में तो हमें समझ में आएगा कि company का fundamentals वाके में कैसा है देखी company के fundamentals अगर हमें पता होते तो थो अगर आने वाले समय में अपने debt को कम करने का यह प्लान नहीं करते है ठीक है price to earning ratio के हिसाब से और PG ratio के हिसाब से हम कहा सकते हैं undervalued हाला कि PG ratio के हिसाब से यहां पर stock overvalued दिख रहा है बट PG ratio के हिसाब से stock undervalued है based on its current price ठीक है यहां पर face value एक का आने वाले समय में stock split नहीं हो सकता तो fundamental सम देखे overall investment के purpose से ठीक है चली अब यहां पर बात करते हैं इसके financial highlights के बारे में तो ध्यान दीजिए जो total revenue आपको year on year growth दिखा रहा है हाला कि कभी किसी साल में आपको ups and downs देखने को मिलते हैं बट overall देखें तो आपको year on year यहां पर revenue में ग्रोथ देखने को मिल रही है और year on year आपको profitability में ग्रोथ देखने को मिल रही है अब यहां पर profit before tax आप देखिए तो 2022 के मुकाबले कम होता हुआ नजर आया है 2023 में आप ध्यान देजिए 32,000 क्रोड रुपए के आसपास profit before tax था 2022 में और यहां पर 2023 में 20,000 क्रोड रुपए के आसपास profit before tax नजर आ रहा है FY 2023 की बात हो रहे 2023 तो अभी चली रहा है FY 2024 चल रहा है ठीक है तो यहां पर हम देख रहे है कि जो consistent growth path होना चाहिए यानि कि हर साल आपको year on year at least 10-15% से growth होती रहे profitability में revenue में sales में वो आपको consistent growth path नहीं देखने को मिल रही है कही ने कहीं से ठीक चली अब यहां पर बात करते है इसके free cash flow के बारे जो कि एक positive point है इस particular company के लिए तो किसी company में अगर positive free cash flow रहता है तो ऐसी company में surplus cash flow रहता है और ऐसे में हम कह सकते हैं कि इनकी failure होने के chances कम होते हैं यहां पर एक ही major concerning factor नजर आ रहा है जो कि है इसका overall debt ठीक है चली यहां पर बात कर लेते हैं एक important factor के बारे में कि इसका shareholding pattern क्य देखिए shareholding pattern से हमें बहुत ही अच्छी information मिलती है और बहुत सही decision हमें लेने में मदद करती है shareholding pattern तो यहां पर ध्यान दीजिए promoter shareholding 68% के आसपास है और जो promoter shareholding के pledging हुई है वो पूरी की 100% promoter shareholding की pledging हुई है 14% यहां पर public और यहां पर देख सकते हैं करीब-करीब 17-18% के आसपास आपको institutional shareholding यानि कि qualified investors का investment देखने को मिल रहा है तो इस company में आपको qualified investors देखने को मिल रहा है लेकिन qualified investors में mutual funds बहुत ही कम है तो यह बात आपको ध्यान में देखे चलनी चाहिए ठीक तो mutual funds आपको बहुत बड़ा hint दे रहा होते हैं कि company में investing holding है वो पूरी के प्लेज हो रखी है तो यहाँ पर अगर किसी को investment करना है तो पहली बात तो investment करने से बचना चाहिए अगर करना भी है commission पद्द्द किये हमने देखा company consistently dividend payout कर रहे है और dividend yield 40% के आसपास निकल के आ रहे है इसका यानि कि हर 1000 रुपाय पर 400 रुपाय के आसपास हर साल यह dividend पे क इस एक लाग पे 40,000 यहाँ पे हम हर साल dividend के form में कमा सकते हैं तो आप देख सकते हैं कि कितना बड़ा potential है दो यहाँ पे fundamentally strong दिख रहे है बट fundamentals के हिसाब से थोड़े बहुत negative points भी दिख रहे है बट dividend इतना अच्छा है इसका कि हम अगर इसमें एक लाग रुपाय का investment करें त खीक है तो यहाँ पे अगर हम देखें तो आप देखिए इन्हों ने 2023 में अलड़ी तीन बार dividend दिया यहाँ पर 12,5 रुपाय का साड़े 20 रुपाय का साड़े 18 रुपाय का करीब करें 38, 49, 40, 50, 52 रुपाय के आसपास यह dividend अलड़ी दे चुके हैं 2023 में ही महज 5-6 महीनों मे तो अगर हर साल यह 100 रुपाय पर शेड डिविडेंट दे रहे हैं अब ध्यान से सुनिएगा इस बात को करेंटली प्राइस 250 रुपाय के आसपास चल रहा है राइट अगर हम इस डिविडेंट को भी मिला दे हैं तो 300 रुपाय के आसपास ट्रेट कर रहा होता अगर इन्ह में 2023 को 9 बज के 15 मिनट पे इस 300 में 18.5 रुपाय रेडियूस हो जाएंगे ठीक यह बेस्तिक सा प्रिंसिपल हमें एज रिटेल इन्वेस्टर नहीं पता रहता है अल्मोस्ट 98-99 पॉसेंट लोग को नहीं पता रहता है इसलिए हम यह नहीं समझ में आता है कि वाकई में हमे क्या करना चाहिए अच्छा खासा डिविडेन देती रही है तो यहाँ पर कलियर कर संकेत यह है कि अगर इसमे सोर्स और निंग के लिए डिविडेन investing के purpose से investment किया जाए तो भी हमें एक अच्छा खासा returns मिल सकता है इसके मात्र टीवीडेंट से ठीक है अब यहाँ लिए तीन चार महीनों में semiconductor produce करके रख देगी आपको समय देना होता है किसी भी business में grow करने के लिए तो यहाँ पर at least एक दो साल लगने वाले हैं इसका मतलब यह कि अगर हमें semiconductor की वज़े से वेदानता में investment कर रहा है तो at least तीन चार साल के लिए रुकना होगा एक fruitful investment पर return पाने के लिए ठीक है चली अब यहाँ पर ध्यान दीजिए तो आप देख सकते हैं जो semiconductor manufacture करने के लिए जो materials चाहिए होते हैं वह materials basically वेदानता produce कर सकती है कर रही है तो यहाँ पर वेदानता को बहुत ज्यादा difficulties नहीं आने वाली है semiconductor manufacture करने में ठीक चली हमने fundamentals वगरे देख लिए हमने सारी information देख ली अब यहाँ पर यह देखते हैं कि क्या current levels पर buy करना बनता है या नहीं in case अगर हम buy करने का decide करते तो एक दिन के candlestick chart पर इसमें गिरावड दिख रही और यह जो box बना था box को यहाँ पर break करके भी नीचे आ चुका है तो box जब भी बनता है एक आपको breakout देखने को मिलता है या breakdown देखने को मलता है यहाँ पर हमें clear-cut breakdown देखने को मिला है एक दिन के candlestick chart पर और अगर हम इते को करें एक मन्त के candlestick चार्ट पर तो एक मंत के कैंडल स्टिक चार्ट पर देख सकते हैं ये ब्रेक्डाउन हमारे लिए एक वर्दान सावित हो सकता है क्योंकि यहां पर रिसंट हाई जो गया था लागया और यह कहा निंग्ण से रह इस पर्टिकूलर स्टॉक कि यह कभी एकदम से उपर चला जाता फिर कभी गिर जाता है फिर उपर जाता है फिर वर जाता है फिर यह विस्क्त देखा जाते हैं इसका जो मुवनन है तो दोस्तों यह information आप लोगों को काफी अच्छी लगी होगी और विदानता यह company काफी strong है fundamentally बाकी अभी मेरे इसाफ से आभी आप लोगों को रुखना चाहिए फर्चेज के लिए लगबग यह और दोस्तों के बीच में आपको फर्चेज करना चाहिए और maximum यह जब आगे बढ़ेगा तो 160 के आजू बजू उपर जाएगा तो आप लोग यह अपना decision खुद ले सकते हैं विकॉज हमने तो जो fundamental और technical charts कह रहे थे उसके according दादा से discuss किया और यह मेरा पहला वीडियो है technically और share market की बजार में तो दोस्तों यह मेरी वीडियो पसंद आई हो तो like करे subscribe करे फिर मिलेंगे हम